Sports bulletin. Cricketer Shikhar Dhawan को आयशा मुखर्जी से तलाक मिला, कोर्ट ने मानसिक क्रूरता का आरोप बरकरार रखा। दिल्ली की एक अदालत ने बुधवार को क्रिकेटर शिखर धवन को मानसिक क्रूरता के आधार पर उनकी पत्नी आयशा मुखर्जी से तलाक दे दिया। पटियाला हाउस कोर्ट के न्यायाधीश हरीश कुमार ने तलाक याचिका में धवन द्वारा किए गए सभी दावों को स्वीकार कर लिया, क्योंकि उनकी पत्नी ने आरोपों का विरोध नहीं किया या अपना बचाव नहीं किया। अदालत ने धवन को हुई मानसिक पीड़ा को स्वीकार किया, जो लंबे समय तक अपने इकलौते बेटे से अलग रहने के लिए मजबूर थे। बच्चे की स्थायी हिरासत पर कोई आदेश जारी नहीं करते हुए अदालत ने धवन को भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों में अपने बेटे के साथ समय बिताने का अधिकार दिया और उनके बीच वीडियो कॉल की अनुमति दी। इसके अलावा अदालत ने मुखर्जी को शैक्षणिक कैलेंडर के भीतर स्कूल की छुट्टियों की कम से कम आधी अवधि के दौरान बच्चे की भारत यात्रा की सुविधा प्रदान करने का आदेश दिया, जिसमें धवन और उसके परिवार के साथ रात भर रहना भी शामिल है। एशियाई खेल, भारत ने उन्नीस सौ बासठ के बाद पुरुषों की चार एक्स चार सौ मीटर रिले में पहला स्वर्ण पदक जीता। पुरुषों ने इतिहास रचा, जबकि भारत बुसान में 2002 संस्करण के बाद पहली बार महिलाओं की चार एक्स चार सौ मीटर रिले में स्वर्ण जीतने में असफल रहा। मोहम्मद अनस याहिया, अमोज जैकब, मोहम्मद अजमल वरियाथोडी और राजेश रमेश की भारतीय पुरुष चौकड़ी ने बुधवार को यहां तीन मिनट शून्य एक डॉट अट्ठावन सेकंड के समय के साथ पोल पोजीशन में दौड़ समाप्त करके स्वर्ण पदक जीता। कतर ने तीन शून्य दो डॉट शून्य पाँच के साथ रजत और श्रीलंका ने तीन शून्य तीन डॉट पचपन के साथ कांस्य पदक जीता। उसी भारतीय चौकड़ी ने बुडापेस्ट में विश्व चैंपियनशिप में हीट के दौरान शक्तिशाली संयुक्त राज्य अमेरिका को कड़ी टक्कर दी थी और अंततः फाइनल में पांचवें स्थान पर रही थी। बुधवार को उन्होंने पिछड़ने के बाद वापसी करते हुए शुरुआती बढ़त हासिल की और फिर इसे जाने नहीं दिया। मोहम्मद अनस ने पांचवें स्थान से शुरुआत करते हुए तैंतालीस दशमलव छह शून्य का समय लेकर तेज शुरुआत की। हालांकि अमोज जैकब थोड़े धीमे थे क्योंकि उनका पैर सैंतालीस दशमलव शून्य एक पर था, फिर भी वह भारत को पहली रैंक पर खींचने में कामयाब रहे। क्वार्टर फाइनल में हार के साथ पीवी सिंधु का एशियन गेम्स में सफर खत्म।
उन्नीसवें एशियाई खेलों में महिला एकल बैडमिंटन में भारत का अभियान गुरुवार सुबह दो बार की ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु के क्वार्टर फाइनल मुकाबले में चीन की ही बिंग जियाओ से हार के साथ समाप्त हो गया। महिला एकल के क्वार्टर फाइनल में पीवी सिंधु को चीनी खिलाड़ी बिंग जियाओ ने 16 से 21, 12 से 21 से हरा दिया है। सिंधु ने टोक्यो में ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने के लिए एक यादगार मैच में बिंग जियाओ को हराया था। दोनों ने बीडब्ल्यूएफ सर्किट में कई लड़ाइयां लड़ी हैं और आमने-सामने के रिकॉर्ड में चीनी खिलाड़ी सिंधु पर 11 से 7 से आगे हैं। इससे पहले सिंधु ने 2016 में रियो ओलंपिक खेलों में कांस्य और इंडोनेशिया में 2018 एशियाई खेलों में भी रजत पदक जीता था। बीएनटी की खास पेशकश।